अस्सलामुअलैकुम। आज हम sindh text book class 3 math की एक्सरसाइज नंबर 1 के बारे में बात करेंगे। इस एक्सरसाइज में हमने चार चीज़ों को कवर करने की कोशिश की है। सबसे पहले Arabic numbers, Roman numbers, even numbers और odd numbers. अब ये नंबर्स क्या होते हैं, आइए देखिए। Arabic numbers क्या होते हैं, जैसे कि 1 2 3 4 5 6 7 8, ये तमाम जो हैं Arabic numbers होते हैं, जिसको हम सिंपली काउंटिंग कहते हैं। जितनी भी काउंटिंग होती है वो सब Arabic numbers कहलाती है। इसके बाद Romans number. Romans numbers सीखने के लिए सबसे पहले हमें 1 यानी कि 1 को जो है हम आई से शो करते हैं, 5 को वी से कैपिटल वी या स्मॉल वी से शो करते हैं और 10 को हम कैपिटल एक्स या स्मॉल एक्स से शो करते हैं। ये तीन सिंबल हैं, यानी कि आई वी एक्स, यानी कि 1 5 10। इसी से जो है हमारे बाकी नंबर्स भी बनाए जाते हैं। अगर हमने 2 बनाना है तो हम दो आई यानी कि दो कैपिटल आई को एक साथ लिखेंगे या दो स्मॉल आई को साथ लिखेंगे। अगर हमने 3 बनाना है तो हम जो है 3 कैपिटल आई को या 3 स्मॉल आई को जो है वो साथ लिखेंगे। तो यानी कि 1 2 3, ये हमारे 3 हो गए। अगर हम इन ने 4 बनाना है तो अगर हमने इसको जो है 4 आई लगा दिया तो ये गलत हो जाएगा। अगर हमने फोर बन, 4 बनाना है तो हम जो है 5, जो कि हमने पहले पढ़ा था, स्मॉल वी या कैपिटल वी से जो है इसको शो करते हैं 5 को। हम जो है लेफ़्ट साइड पे यानी कि माइनस वन करेंगे। माइनस वन Roman numbers में किस तरीके से करते हैं, जब भी हम लेफ़्ट साइड पे कोई भी नंबर लगाते हैं तो उसकी वैल्यू जो है छोटी हो जाती है, यानी कि वो माइनस हो गया। जब हमने वी के साथ जो है यानी कि 5 के साथ माइनस वन लगाया तो यानी कि 5 में से 1 गए तो 4 बचे, यानी कि हमने जो है आई और वी इसको माइनस से शो नहीं करेंगे, लेकिन हम इसको एक साथ लिखेंगे, यानी कि कैपिटल आई या स्मॉल आई और वी, इस तरीके से। अब आ गया 6। 6 को जो है हम सबसे पहले हम 5 लिखेंगे, यानी, यानी कि वी लिखेंगे। उसके बाद जो है हम हमारा जो एक है यानी कि सिंगल आई वो लगाएंगे। जब भी हम जो है राइट हैंड पे कोई भी वैल्यू ऐड करते हैं किसी भी वैल्यू के साथ, तो वो जो है ग्रेटर में चली जाती है, यानी कि उसका नंबर जो है ज़्यादा हो जाता है। यानी कि जब हम आई को जो है पहले लगा रहे थे तो वो माइनस में जा रहा था, अब आई को जो है हम 5 के बाद लगा रहे हैं, तो यानी कि 5 और प्लस 1 तो ये 6 हो जाएगा। इसी तरीके से 7 बनाने के लिए वी और हम इसके साथ जो है प्लस करेंगे 2, यानी कि 2 आई, तो ये 7 हो जाएगा। इसी तरीके से 8 बनाने के लिए वी यानी कि 5 और 3 ऐड करेंगे, प्लस करेंगे, तो ये जो है 8 हो जाएगा। इसके बाद आता है 9।
नाइन को किस तरीके से बनाया जाता है, हमने जो है ऊपर पढ़ा था कि टेन को जो है कैपिटल या स्मॉल एक्स के साथ जो है शो किया जाता है। तो इसी तरीके से हम जो है टेन में से माइनस वन करेंगे, यानी कि टेन यानी कि एक्स लिखेंगे, एक्स से पहले जो है माइनस वन कर देंगे, यानी कि एक्स से पहले जो है आई लगाएंगे, कैपिटल या स्मॉल, तो ये नाइन बन जाएगा। इसी तरीके से टेन को जो है एक्स से शो करते हैं। इसके बाद जो है इलेवन आ जाता है। इलेवन बनाने के लिए हमने सबसे पहले टेन लगाएंगे, उसके बाद प्लस वन, अगर हम प्लस कर रहे हैं तो ये हम राइट हैंड पे लिखेंगे आई, तो यानी कि एक्स और आई। इसी तरीके से ट्वेल्व बनाने के लिए एक्स लगाएंगे, यानी कि एक्स मतलब कि टेन और साथ में टू, यानी कि टू आई, तो टेन और टू जो है ट्वेल्व हो जाएंगे। इसी तरीके से थर्टीन बनाएंगे, इसी तरीके से फोर्टीन बनाएंगे। फोर्टीन मतलब जो हमने फोर पढ़ा है, यानी कि व आई और वी, इससे पहले जो है हमने टेन लगा दिया, यानी कि एक्स लगा दिया, तो ये फोर्टीन बन गया। इसी तरीके से फिफ्टीन बनेगा, इसी तरीके से सिक्सटीन, और ये कंटिन्यू चलते हुए ट्वेंटी तक चला जाएगा। आज हम जो है इसको ट्वेंटी तक कवर करेंगे।
अब बारी है इवन नंबर्स की। तो इसकी डेफिनेशन कहती है the numbers which are exactly divisible by two are even numbers, यानी कि वो नंबर्स जो कि दो के टेबल से डिवाइड हो जाएं। डिविजिबल का मतलब हम यहाँ पे डिवाइड का लेते हैं, यानी कि वो नंबर जो कि टू दो के टेबल से या टू के टेबल से डिवाइड हो जाएं। इसके बाद आते हैं odd numbers. Odd numbers क्या होते हैं? odd numbers की डेफिनेशंस पढ़ी जाए तो the the numbers which are not exactly divisible by two are odd numbers, यानी कि वो नंबर्स जो कि दो के टेबल से डिवाइड या डिविजिबल ना हो उनको ऑड नंबर कहा जाता है। इवन नंबर्स जो हैं वो पेयर्स की सूरत में होते हैं, जैसे कि टू का पेयर, फोर का पेयर, सिक्स का पेयर, एट का पेयर, टेन का पेयर। जबकि जो ऑड नंबर होते हैं वो पेयर्स की सूरत में नहीं होते, यानी कि थ्री, फाइव, सेवन।
को जो है एक तस्वीर में चार्ट की सूरत में समझते हैं। इसमें कुछ एप्पल्स दिए गए हैं। सबसे पहले जो है वन एक एप्पल है, जो कि आपको पता है एक एप्पल का कोई पेयर नहीं बनता, तो यानी कि ये ऑड नंबर है। इसी तरीके से सेकंड नंबर पे जो है दो एप्पल हैं, दो दो का जो है पेयर बन जाता है, तो ये इवन इवन नंबर है। इसी तरीके से तीन, तीन का जो है पेयर नहीं बनता, तो ये हो, हो जाएगा ऑड नंबर। इसी तरीके से फोर का जो है पेयर बन जाता है। इसी तरीके से सिक्स का, एट का और टेन का जो है पेयर बन जाता है। जबकि जो हमारे पास फाइव है, सेवन है और नाइन है, इनका पेयर नहीं बनता, तो ये ऑड नंबर्स कहलाएंगे।